कि है लो दोस्तो आप सबी का हमारे यूटीब चैनल डीके पार्ट साला में स्वागत है दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है कि आज आपका यूपी पीए सी आरो ए रो का आपका एक्जाम था तो दोस्तों कई च्छात तैसे जिसके मेरा मेसेज आए कि सर्थ हमारा पेपर अच च्लिए अमारा है ठीक है अब देखे देखे दिश्टों इसमें क्या अब देकि जीज तो आपने आरो पड़ा था इसमें पढ़ना पड़ेगा वह जीस आपको कुछ अलग नहीं है लेकिन इसमें आपको कि छाटर। वह आपको थोड़ा अलग से पढ़ना है उसमें कुछ पार्ट आपका हिंदी का भी आता है मैंत का रीजिंग का जीएस का तो यह सब थोड़ा आपको अलग से पढ़ना पढ़ेगा ठीक है इस एक्जाम के लिए तो दोखी तो पहले में बताना चाहता हूं आपको देखिए चाहतर ने हमारे और और यहार का करेंट अफैर जी एस और आपका हिंदी के अगर आपने नौट सपर्चेज किए थे या आप हमारे और यहारो के पेड़ गुरूप में जुड़े हो तो ठीक है तो इतना दोस्तों गार्ट एम आप्टे में आप दता हूं कि अगर आपने पूरा दिखा दोगा तो उसके बाद दोस्तों आपको यकिन हो जाए कि हमारे नोट से आए अगर दोस्तों अभी बीजिक कहना चाहते हों कि लगवा करें दोस्तों यह मेरा वार्सप नमबर है यह 724265-4209 ठीक है इस नमर दोस्तों आप मुझे मैसेज करें तो सारी जानकारी नोट से रिगाड़ेंगा आपको देद दी जाएगए अगर नोटस लेने कि चोड़ेंगे आप मुझे वार्सप पर मैसेज करें ठीक है इतना दोस पूरा फोकस आपको यूपी पीचस एक्जाम पर करना होगा ठीक है लगवा कोर्स करिए लेलिए आप 8-10 गंटे के इस्टटी करें अगर आपको एक्जाम अच्छा हुआ है तो दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँ कि आप यूपी पीचस के एक्जाम छोड़ दें अगर आप आपको एक्जाम वाकिए मैं अच्छा हुआ दोस्तों कल सी अपनी मैंस एक्जाम आपको जुराई होने वाला 5-5 मिने बाद तो अपने मैंस एक्जाम के त्यारी करना पर स्टार्ट कर दें जो दोस्तों मुझे लगता देखिए अगर आपके 120 के आसपस अगर मार्क सापको पर बनना हैं तो पूरा चांस है कि आपको पिरी है वह आपका के लिए हो सकता है कि अगर आप जनर्लकेटिक से बलोंग करते हो तो नेवल को देखते हुए क्योंके जो आपका जिएस का प्र तो आपको आपको पर आपका एजी था तीक हिंदी दो आपके थोड़ा बहुत के लिए हो जाएगा अगा दोस्तों को आपको मन में डाउट हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो थैंक यू फो वाचिंग